omshanti. पाँच दिसंबर की शुरुआत में आपका स्वागत है। हम एक सहज योगी कैसे बने और साथ ही साथ हम अपने व्यर्थ संकल्पों को कम करके सहज योगी कैसे बने, आज हम ये समझेंगे। परमात्मा कहते हैं व्यर्थ संकल्पों को समर्थ में परिवर्तन कर सहज योगी बनने वाले ही समर्थ आत्मा भवा। जब हमारे व्यर्थ संकल्प चल रहे होते हैं तो हमारी फ्रीक्वेंसी बहुत कम होती है। ना तो हम पॉजिटिव थिंकिंग में होते हैं, ना ही हम दिव्यता मतलब कि डिवाइन थिंकिंग में होते हैं, प्योर थिंकिंग में होते हैं। हम बहुत ही लो फ्रीक्वेंसी में होते हैं, लेकिन परमात्मा बहुत ही हाई फ्रीक्वेंसी है। तो लो फ्रीक्वेंसी से हम हाई फ्रीक्वेंसी के साथ में कनेक्ट नहीं हो सकते, तो हमें योग लगाना नहीं, मतलब याद करना परमात्मा को मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हमारे दुनियावी संकल्प होते हैं, दुनियावी चीज़ों से रिलेटेड संकल्प होते हैं, क्या क्यों कैसे के संकल्प होते हैं, या अपने बारे में बुरे संकल्प या औरों के बारे में बुरे संकल्प होते हैं, उनको wastethoughts कहते हैं परमात्मा। कई बच्चे सोचते हैं मेरा पार्ट तो इतना दिखाई नहीं देता है ना, और दादियों जैसा और बहनों जैसा, सिस्टर्स जैसा हमारा पार्ट तो दिखाई नहीं देता, योग तो लगता नहीं, अशरीरी होते नहीं। ये है व्यर्थ संकल्प, wastethoughts, अपने बारे में नेगेटिव सोचना। एक हो गया औरों के बारे में नेगेटिव सोचना, लेकिन ये परमात्मा आज बात करें अपने बारे में नेगेटिव सोचना, इनको wastethoughts कहते हैं। इन संकल्पों को परिवर्तन कर समर संकल्प करो कि या तो मेरा स्वधर्म है, बहुत आसान है, योग लगाना बहुत आसान है, मतलब परमात्मा को याद करना मेरा स्वधर्म है, इट्स ईजी, मैं हर श्वास श्वास कर सकता हूँ इसको। मैं ही कल्प कल्प का सहज योगी हूँ। हर पाँच हज़ार वर्ष के अंत में मैंने ही सहज योग rajyoga सीखा था और मैं सहज ही परमात्मा से जुड़ गया था। मैं योगी नहीं बनूंगा तो कौन बनेगा? परमात्मा ने मुझे ये ज्ञान दिया, मेरे अंदर कुछ देखा है, मेरे अंदर शक्ति देखी है, मेरे अंदर उनके प्रति प्यार देखा है, इसी कारण वो जानते हैं कि मैं ही उनसे जुड़ सकता हूँ। तो मैं नहीं बनूंगा तो कौन बनेगा? कितना पावरफुल थॉट है ना। कभी ऐसे नहीं सोचो कि क्या करूं, मेरा शरीर तो चल नहीं सकता, यह पुराना शरीर तो बेकार है। परमात्मा कहते हैं शरीर के ऊपर फोकस करके शरीर नहीं चलता, शरीर तो बेकार है, नहीं, वाह वाह के संकल्प करो कि परमात्मा लास्ट समय, लास्ट जन्म में भी आपने मुझे ऐसा शरीर दिया है, मुझे इतनी सारी फैसिलिटीज़ दी हुई हैं, इस शरीर में रहते हुए ही तो मैं आपको याद कर सकता हूँ आत्मा। अगर मैंने शरीर छोड़ दिया तो फिर को फिर से बच्चा बनना पड़ेगा, फिर बच्चा बन करके जब तक समझ आएगी तब तक टू लेट हो जाएगा, संगम युग खत्म हो चुका होगा। तो क्यों ना जितना है जैसा है शरीर मिला है, खाओ पियो और परमात्मा को याद करो कि गुण गाओ, कमाल गाओ इस अंतिम शरीर की, है ना। तब भी कितना चला लिए चौरासी जन्म के लास्ट का शरीर, तो समर्थी आ जाएगी, मतलब ताकत आ जाएगी, कैपेबिलिटी बढ़ जाएगी हमारी। तो हम नेगेटिव वेस्ट खत्म, प्योर पॉजिटिव समर्थ शुरू। omshanti इसके साथ।